ऋगवेद से 87 सत्तासी, मानवीकरण, मरुतगण, हे आभूषणधारी, सुशोभन सम्मोहक दिव्य स्वरूप मरुतगण, आपके कंधे पर चमकदार अस्त्र हैं। हे महाबली, अंतरिक्ष में अपनी उत्पत्ति के कारण स्वयं आप ही हैं। हे सूर्य के समान तेजस्वी, हे विशाल शरीरधारी, आप सौम्य हैं, आप विकराल हैं, आप रुद्र स्वरूप हैं, आपकी गति अबाध है। जैसे वीर अश्वारोही योद्धा अपनी रुचि के अनुसार अपने घोड़े को जिधर चाहते हैं उधर घुमा देते हैं, वैसे ही आप आकाश को आच्छादित करने वाले मेघमंडल को जहां चाहते हैं वहां ले जाते हैं। आप धब्बेदार घोड़ियों की सवारी करते हैं। आप अक्षय बल संपन्न हैं, सर्वजयी हैं। आप दिव्य चक्षु हैं, स्पंदन युक्त हैं, सर्वजयी हैं। आप दिव्य चक्षु हैं, स्पंदन युक्त हैं, अडिग को हिलाने वाले हैं। आप धूल की आंधी चला देते हैं। आपका गर्जन सिंह के समान है। आप अपनी राह स्वयं बनाते हैं। आप शांत हैं, आप कोमल हैं, आप उग्र हैं, प्रचंड हैं। आप भूमि को वर्षा के जल से तृप्त करते हैं। जल जब आप वन के वृक्षों से होते हुए गुजरते हैं तब चारों ओर ऐसी ध्वनि उत्पन्न होती है मानो वेद पाठ हो रहा हो। MadanMohan Tarun के द्वारा लिखित एवं उन्हीं के द्वारा पठित।